हाई फ्रेंड्स मैं हो खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ फ्रेंड्स वोर्षत पर आपको message sending की problem शो हो रहे हैं आपको वोर्षत के अंदर message send नहीं हो रहे हैं आप किसी को भी message send करते हैं बट वो send नहीं हो रहे हैं mobile data भी है recharge भी है सब कुछ है network भी आ रहे हैं सब कुछ हो रहा है फिर भी आपके message send नहीं होते हैं आपको कुछ इस तरह की problem देखने के लिए मिलती है तो आप इस problem को कैसे fix कर सकते हैं आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है सो please चैनल को जरूर subscribe करें वीडियो को like करें and share करें सो चलिए friends वीडियो को start करते हैं इसके लिए आपको क्या करना होगा friends आपको है अपने mobile के अंदर setting पे आ जाना होगा जैसे आप अपने mobile के setting में आ जाती है सो आपको यहाँ पर app manager का option शोग होगा या फिर आपके mobile में apps application MCB आपको मिल सकता है उस भी आपको क्लिक करना होगा जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं आपके mobile के अंदर जितनी पे application है सब आपको शोग जाती है उसमें से आपको whatsapp पे क्लिक करना है जैसे आप whatsapp पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर storage का option मिलता है storage पे क्लिक करना होगा storage पे क्लिक करने के बाद friends आपको यहाँ पर clear catch का option मिलेगा clear catch कर लेना है जैसे आप clear catch कर लेते हैं है Friends अब आपको क्या करना होंगा यहां से आपको एक Option मिलेगा Permissions का Permissions फाले Option परक्लिक करना है जिसे सब sixt है स्ब करने के बाद सब करने के बाद सब को आपको करने के बाद है यहां से आप सा vinden फरेंटी बाट नाओगा आओगा जीती आप करना भाए वाटसप में ये प्रॉब्लम आ रही है पर्सनली या फिर यह सर्वर डाउन चल रहे हैं तो उसे आप कैसे देखेंगे उसके लिए आपको अपने मुबैल के अंदर Chrome Browser application open करनी होगी जैसे Chrome Browser open कर लेते हैं तो आपको सर्च बार में यहां से सर्च करना होगा डाउन डिटेक्टर वाटसप डाउन डिटेक्टर वाटसप आपको सर्च बार में सर्च कर लेना है जैसे यहां पर आप सर्च करते हैं आपके सामने फर्स्ट लिंक शोगी वाटसप स्टेटस लाइव प्रॉब्लम एंड अउटेज ऑवर वियू इस पर क्लिक करना है जैसे इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने को जिस तरह का इंटरफीस आ जाता है तो आपको यहां पर लिखा हुआ है यूजर रिपोर्स इंडिकेट नो करेंट प्रॉब्लम एड वाटसप और उसके नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो अधर प्रॉब्लम है वोटसप के अंदर सर्वर कनेक्शन में हो रही है 48% प्रॉब्लम हो रही है और सेंडिंग मेसेज जो मैसे सेंड करने में जो प्रॉब्लम आ रही थी वो 38% लोगों को शो हो रही है और एप से रिलेटेड वोटसप से रिलेटेड जो प्रॉब्लम में वो 22% ही शोरी है तो friends यहाँ पर आपको ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है क्योंकि यह problem है जो आपके mobile से personally आपके mobile के अंदर नहीं हो रही यह कई लोगों को show हो रही है 30% लोगों को show हो रही है sending message की problem इतना गंड के अच्छ फ्रेंड से यहां से चेक कर लेना है अगर यहां पर नहीं बताता है sending message की problem नहीं बताता है कुछ भी तो फिर आपको यह कि हाँ आपके mobile में ही यह personally आपको show हो रही है problem आपके mobile में कुछ problem है इसलिए आपको यह शोर हो रही है अपने mobile के अंदर play store application open करना है open करने के बाद है friends आपको search बार में WhatsApp सर्च कर लेना होगा और यहां पर WhatsApp को आपको अपडेट बता रहा है तो WhatsApp अपडेट कर लेना है आपको दो या तीन बार अपडेट करते रहना है इसके बाद आपको यहां से और एक बार अपने mobile के अंदर data network को on off कर लेना है तू या त्री बार करके देखना है और यहां से आपको flight board भी वन या टू बार लगा के on करके off कर दिना है इतना करने के बाद friends आपको जो problem आ रही थी sending message की वो 100% fix हो जाएगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आईए तो please वीडियो को ज़रूर लाइक करें चैनल को subscribe करें Thank you for watching in this video